नमस्कार दोस्तों, सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल संजीवनी टेक को और दबाइए इस बेल आइकॉन को हमारे लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए।
नमस्कार सभी EPS 95 pension धारकों का आज के इस वीडियो में स्वागत है। आज के इस वीडियो में EPFO pensioners के लिए जो बड़ी खुशखबरी निकल कर आई है तो उसी खुशखबरी के बारे में अभी मैं आपको इस वीडियो में जानकारी देने वाला हूँ। तो जी हाँ, हम सभी जानते हैं कि EPFO के तहत पेंशन लेने वाले हर पेंशनर्स को नवंबर और दिसंबर महीने में उनका लाइफ सर्टिफिकेट जो है वो जमा करना होता है, क्योंकि उनकी पेंशन को कंटिन्यू रखने के लिए EPFO द्वारा इसे अनिवार्य किया गया है। तो जी हाँ, ये जो लाइफ सर्टिफिकेट सबमिट करने का जो नियम है तो EPFO ने उसे बदल दिया है। अब पेंशनर किसी भी महीने में जाकर अपना जीवन प्रमाण पत्र जमा करवा सकेंगे। इससे जो है वो पेंशनर्स को नवंबर और दिसंबर महीने में लंबी लाइन में लगकर अपना जीवन प्रमाण पत्र सबमिट करने की जरूरत नहीं है। वो साल में किसी भी महीने में जाकर अपना जीवन प्रमाण पत्र सबमिट कर सकते हैं और वो जीवन प्रमाण पत्र अगले आने वाले साल तक वैध रहेगा। तो जी हाँ, इसी के संदर्भ में जो EPS 95 pension धारकों के लिए खुशखबरी आई है तो उसी के बारे में अभी मैं आपको इस वीडियो में जानकारी देने वाला हूँ। तो आप इस वीडियो के साथ अंत तक बने रहिए ताकि ये जो इम्पोर्टेंट अपडेट EPS 95 pension धारकों के लिए लाइफ सर्टिफिकेट सबमिट करने के संदर्भ में आया है तो इसके बारे में पता चल सके। और इसी तरह के अपडेट जानने के लिए अगर आपने चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो वीडियो के नीचे जो रेड कलर का बटन है उसे प्रेस करके आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और उसके बाद जो बेल का बटन आएगा उसे भी आप प्रेस कर दीजिए ताकि भविष्य में जो भी अपडेट आए तो आपसे किसी भी तरह से मिस ना हो सके। वीडियो शुरू करने से पहले अगर आपने ट्रेडिंग अकाउंट अभी तक ओपन नहीं किया है तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में ट्रेडिंग अकाउंट ओपन करने के लिए मैंने लिंक दे के रखा है और अगर आप उस लिंक पर क्लिक करके ट्रेडिंग अकाउंट ओपन करते हैं तो आपको 300 रुपए का फ्लिपकार्ट वाउचर भी मिलेगा। तो जल्दी कीजिए और वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दी गई लिंक पर क्लिक करके आप ट्रेडिंग अकाउंट ओपन कीजिए। ट्रेडिंग अकाउंट ओपन कैसे करना है तो इसके बारे में भी डिटेल वीडियो का लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो चलिए EPS pension धारकों के लिए ये जो बड़ी खुशखबरी जीवन प्रमाण पत्र जमा करने के संदर्भ में है तो इसी के बारे में अभी हम इस वीडियो में डिटेल जानकारी लेने वाले हैं। तो जैसा कि आप स्क्रीन पर देख पा रहे हैं कि पेंशनर अब किसी भी महीने जमा करवा सकेंगे जीवन प्रमाण पत्र, EPFO ने बदला नियम। तो जी हाँ, यहाँ पर EPFO द्वारा EPS 95 pension धारकों के लिए लाइफ सर्टिफिकेट सबमिट करने का जो नियम था तो उसे बदल दिया है। कर्मचारी भविष्य निधि संगठन ने अब प्रतिवर्ष नवंबर महीने में जीवन प्रमाण पत्र जमा करवाने का नियम बदल दिया है। नए नियम के तहत अब कोई भी पेंशन धारक वर्ष के किसी भी समय अपना डिजिटल जीवन प्रमाण पत्र जमा कर सकता है और एक बार जमा करने के बाद यह एक साल तक के लिए वैध होगा। क्षेत्रीय भविष्य निधि आयुक्त द्वितीय यशोवर्धन श्रीवास्तव ने बताया कि नई प्रणाली कर्मचारी पेंशन योजना 1995 के अंतर्गत पेंशन प्राप्त करने वाले पेंशन धारकों के लिए लागू होगी, यानी EPS 95 pension धारकों के लिए लागू होगी। बताया कि इस नई प्रणाली की वजह से नवंबर और दिसंबर के दौरान भारी भीड़ के कारण पेंशनर को होने वाली असुविधा से बचाई जाएगी, क्योंकि पहले इन्हीं दो महीनों में पेंशनरों को अपना जीवन प्रमाण पत्र जमा करना होता था।
बताया कि पेंशनर को अपनी पेंशन जारी रखने के लिए जिस महीने डिजिटल जीवन पत्र जमा करेगा उसके अगले साल उसी महीने डिजिटल जीवन प्रमाण पत्र प्रस्तुत करना होगा। श्रीवास्तव जी ने बताया कि यह सुविधा State Bank of India, Punjab National Bank, Axis Bank के अलावा सामूहिक सेवा केंद्र, लोक मित्र केंद्र, EPFO क्षेत्रीय कार्यालय शिमला, बद्दी, नाहन, पालमपुर और कुल्लू में सोमवार से शुक्रवार तक सुबह 9 से 5:30 बजे तक उपलब्ध है। इसके अलावा उमंग ऐप या कंप्यूटर जीवन प्रमाण पत्र सॉफ्टवेयर डाउनलोड करके पेंशनर अपना डिजिटल जीवन प्रमाण पत्र अपडेट कर सकते हैं। आग्रह किया कि सभी पेंशनर उपरोक्त किसी भी कार्यालय में किसी भी कार्य दिवस पर अपने PPO संख्या, आधार कार्ड, बैंक खाता संख्या और मोबाइल नंबर के साथ जीवन प्रमाण पत्र अपडेट करा सकते हैं। तो जी हाँ, यहाँ पर EPS 95 pension धारकों के लिए जीवन प्रमाण पत्र जमा करने के संदर्भ में ये जो बड़ा अपडेट EPFO की तरफ से आया है तो उसी के संदर्भ में आज मैंने आपको इस वीडियो में जानकारी दी। EPS 95 pension धारकों के लिए ये जो जीवन प्रमाण पत्र सबमिट करने की खबर थी तो काफी इंपॉर्टेंट थी, तो उसी के बारे में अभी मैंने आपको इस वीडियो में जानकारी दी, जिसके तहत EPS 1995 के तहत पेंशन ले रहे पेंशनर्स को अब साल के किसी भी महीने में अपना जीवन प्रमाण पत्र जो है वो जमा करने की यहाँ पर EPFO की तरफ से छूट दी गई है। तो EPFO pensioners के लिए ये जो बड़ी खुशखबरी थी तो उसी के बारे में अभी हमने इस वीडियो में जानकारी ली। क्या EPFO की तरफ से पेंशन धारकों के लिए ये जो जीवन प्रमाण पत्र साल के किसी भी महीने में जमा करने की सुविधा दी गई है वो अच्छी है या नहीं है, तो इसके बारे में आपकी राय जो है वो वीडियो के कमेंट बॉक्स में आप जरूर बताइए। आज के इस वीडियो में बस इतना ही। आगे भी ऐसे अपडेट जानने के लिए अगर आपने चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो वीडियो के नीचे जो रेड कलर का बटन है उसे प्रेस करके आप चैनल को सब्सक्राइब करके रख लीजिए और उसके बाद जो बेल का बटन आएगा उसे भी आप प्रेस कर दीजिए ताकि भविष्य में जो भी अपडेट आए तो आपसे किसी भी तरह से मिस ना हो सके। अगर आप शेयर मार्केट में इन्वेस्ट करना चाहते हैं तो इसके लिए आपको एक ट्रेडिंग अकाउंट की जरूरत पड़ती है। ट्रेडिंग अकाउंट ओपन करने के लिए वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैंने आपके लिए एक लिंक दे के रखा है, उस लिंक पर क्लिक करके अगर आप ट्रेडिंग अकाउंट ओपन करते हैं तो उस ट्रेडिंग अकाउंट ओपनिंग के लिए आपको कोई भी चार्जेस देने की जरूरत नहीं है, साथ में कोई भी एनुअल फी देने की जरूरत नहीं है। और जब भी आप इक्विटी में शेयर खरीदेंगे या फिर बेचेंगे तो उसके ऊपर आपको कोई भी ब्रोकरेज देने की जरूरत नहीं है। अगर मान लीजिए आपने 100 रुपए का कोई शेयर खरीदा और उसे 150 रुपए में बेच दिया तो जो 50 रुपए का फायदा होगा तो वो सीधे आपकी जेब में जाएगा। इसके ऊपर जो है वो आपको कोई भी ब्रोकरेज चार्जेस देने की जरूरत नहीं है, कोई भी यहाँ पर आपको चार्जेस नहीं है। तो इसके लिए अगर आप अकाउंट ओपन करना चाहते हैं तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैंने एक लिंक दिया हुआ है, तो उस लिंक पर क्लिक करके आप घर बैठे ऑनलाइन एक Demat Account open कर सकते हैं। तो चलिए अभी वीडियो में आगे बढ़ते हैं।
इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। अगर आपको कोई सवाल है या फिर कोई कमेंट है तो आप इस वीडियो के नीचे जो कमेंट बॉक्स है वहाँ पे कर सकते हैं। और साथ में दोस्तों, अगर आप मेरे चैनल पे पहली बार विजिट करें तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और जो उसके बाद बेल का आइकॉन आएगा उसे भी आप प्रेस कर दीजिए ताकि मेरे जो आने वाले वीडियोज़ है वो सबसे पहले आपको देखने को मिल सके।